नमस्कार दोस्तों स्वागत आपका अपने यूट्यूब चैनल पे जहां हम आज डिसकस करेंगे कि यूजी और पीजी कोर्सिस के एक्जाम होंगे या नहीं होंगे जो कशन मार्क बच्चों के दिमाग में लगा हुआ है क्योंकि इससे पहले CBSE ने 12th के एक्जाम कैंसिल कर दिये थे उससे पहले 10th के एक्जाम कैंसिल हो गए थे तो यूजी और पीजी के कोर्सिस के जो बच्चे थे वो सोत रहे थे कि उनका एक्जाम कैंसिल होगा या नहीं होगा तो हम नोटिफिकेशन को कवर करते हुए आगे का देख लेते हैं यह ट्विट पांच जून अगर मैं आपको जूम करके दिखा हूं तो यह पांच जून और दा ट्राइब्यून नूइस पेपर में इनका जो ट्विटर का जो नूज है वो इसमें प्रिंट हुआ है इसमें जून यास दिस इस इस इंपोर्टन डेट फोर एनी यूजी और पीजी को से जो अभी फाइनल येर में हैं और जो एक्जाम देने वाले हैं तो उनका एक्जाम का डेट एमडियू ने बिल्कुल क्लियर कर दिया गया है कि एक्जाम 16 जून से यानि कि आज 7 जून हो गया है मैं अगर आपको इनका रियल ट्वीट दिखाऊं जो इन्होंने पांच जून को जो ट्वीटर हैंडल पर छोड़ा हुआ है अब हम डिस्कूस कर लेते हैं कि किन-किन कोर्सिस के एक्जाम होंगे जो कि ओनलाइन मोड में होने वाले हैं तो कोर्सिस के जो एमडियू ने ट् next है mphil first and second semester yes psd और mphil दोनों के first और second semester दोनों के exam mdo connect कराने वाली है next mmsc all msc m.com first semester mmsc m.com जितने भी बच्चे फर्स semester का exam देने वाले हैं उनका exam भी online मोड में ही होगा जो कि डेड़ दी हुई है mdo ne 16 जून और भी जो कोर्सिस हैं वो हम outside पे Check कर सकते हैं जो इनकी original website है and all such examination which were earlier schedule to be held online from जो भी schedule है वो online mode में ही होगा यानि कि जितने भी notification आएंगे exam का exam paper जो होगा वो भी online सब कुछ from 16 June एक में से ये exam का जो procedure है जो criteria है वो शुरू हो जाएगा और ये 16 June तक चलने वाला है M.D.U. controlled examination जो M.D.U. के examination controller है डोक्टर B.A. Sindhu जी ने tweet करते वे ये बोला है कि B.A. Sindhu said that the online examination of left out eligible student of all courses for which the offline examination were held in March 2021 Yes जो exam March 2021 में offline mode में होने वाले थे वो अब online mode में होंगे will also conducted from June 16 through the online mode Yes 16 June से वो exam online mode में conduct करे जाएंगे C.O.E. said the online theory examination all programs would be 3 hours duration सारे जोरी exam योगे पहले भी तीन घंटे के होते थे और वो अभी भी तीन घंटे में ही होंगे जो exam की जो duration है वो 3 hours की होगी The student will be required to attempt any 5 questions Yes पहले की तरह ही जो question paper था वो set up किया जाएगा और 5 questions student को करने होंगे Any 5 questions and all questions will be carrying equal marks Yes सारे questions equal marks के दिये जाएंगे The student will have to follow the standard operating procedure of COVID prescribed by the university details of which are available on the MDU website Yes और बाके details जो होंगे वो MDU के website पे available हो जाएंगी तो जो बच्चे अभी preparation कर रहे हैं या फिर जो बच्चे PhD, MPH, MBA, MSC, MCOM, etc जो भी MDU से related course है UG और PG course उनकी जो exam है वो 16 June से Yes that is the important date for you all students Alert that date की 16 June से जो exam mode है वो सुरू हो जाएगा और जो mode है वो online mode होगा और तो अपना preparation है वो continue रखे And finally all the best to all of you for that exam अपना अच्छे से preparation करें और अच्छे से exam दें COVID से भी बचके रहें Stay safe, stay healthy Because COVID गया है लेकिन पूरी तरीके से खतम नहीं हुआ है तो अपना ख्याल भी रखे तब ते के लिए Take care, bye bye मिलते हैं Next video में जो की दूसरा कोई notification होगा जो आप से related होगा Thank you so much for watching this video Please do subscribe and comment